फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel R K the wonder kitchen पर एक बार फिर से एक नई डिश के साथ। आज मैं आपके लिए एक किलो doodh ki mithai की रेसिपी लेके आई हूँ। ये देखिए, मैंने एक किलो मिठाई की रेसिपी बनाई है। आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसमें हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है आगे वीडियो में देखते हैं। फ्रेंड्स, doodh ki mithai बनाने के लिए ये मैंने एक किलो दूध ले लिया है और इसको मैंने अच्छे से गर्म कर लिया था और ये ठंडा हो चुका है। ठंडा होने के बाद आप देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छी मलाई आ चुकी है। ये कटोरी मैंने ये नारियल पाउडर ले लिया है और ये आधी छोटी कटोरी, इससे ज़्यादा थोड़ा सा मैंने इसमें चीनी ली है और ये मिल्क पाउडर है दो चम्मच और ये मैंने इसमें कुछ बादाम ले लिए। करते हैं doodh ki mithai को बनाना। गैस की तरफ चलते हैं। ये फ्रेंड्स, मैंने बड़ी कढ़ाई ले ली है और चूल्हा चालू कर दिया है तेज आंच पे। अब मैं इसमें ये एक किलो दूध डाल दूंगी। ये देखिए, इसमें पूरा दूध डाल दिया है मैंने और आंच को, चूल्हे को बिल्कुल तेज आंच पर रखें और दूध को अच्छे से लगातार चलाते रहें उबाल आने तक। ये फ्रेंड्स, दो मिनट के बाद तेज आंच पे दूध में उबाल आ चुका है। ये मैंने इलायची को कूट के इसका पाउडर बना लिया है। अब मैं इसमें दूध में डाल दूंगी और दूध को अच्छे से लगातार चलाते रहना है। आप देख सकते हैं दूध में हल्की हल्की सी मलाई आ रही है। ये देखिए फ्रेंड्स, तेज आंच पे दूध को पकते पकते तीन मिनट हो चुकी है। अब मैं इसमें ये चीनी डाल दूंगी और अच्छे से इसको लगातार चलाते रहना है तेज आंच पे। फ्रेंड्स, धीरे धीरे दूध ये कम होता जा रहा है, आप देख सकते हैं। देखिए दूध कितना कम हो गया। इसमें ये नारियल पाउडर डाल देंगे। देखिए नारियल पाउडर डल चुका है। अब हम इसको अच्छे से चलाते रहें, लगातार इसको चलाते रहना है। ये फ्रेंड्स, नारियल पाउडर डलने के बाद अब मैं इसमें ये मिल्क पाउडर डाल दूंगी। ये देखिए मिल्क पाउडर अच्छे से डल चुका है। अब इसको चला दें। देखिए इसे लगातार चलाते रहें तेज आंच पे। नारियल पाउडर और ये मिल्क पाउडर अच्छे से मिक्स कर दें। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इसे चलाते रहें। थोड़ी देर बाद खोवा बनके तैयार हो जाएगा। आप इसको लगातार चलाते रहें। देखिए फ्रेंड्स, दूध ये देखिए आप देख सकते हैं गाढ़ा हो गया है और इसे अभी लगातार तेज आंच पे चलाते रहें। इससे हमारी रबड़ी या मावा बनके जल्दी तैयार हो जाएगा। इसको लगातार चलाते रहें।
इसको तेज आंच पे दस मिनट हो चुके हैं लगातार चलाते हुए। अभी इसको और पाँच मिनट तेज आंच पे पकाना है। देखिए फ्रेंड्स, कुछ ही देर में हमारा मावा या रबड़ी बनके तैयार हो जाएगी। अब ये बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है और ये देखिए बिल्कुल कम हो गया है। चूल्हे को अब बिल्कुल हल्का कर लें। अब इसे हल्की आंच पे दो मिनट पका लें। ये देखिए हमारा मावा या रबड़ी बनके तैयार हो जाएगी। ये एक किलो दूध में ये रबड़ी बनके तैयार हो चुकी है। अब चूल्हे को बंद कर देंगे। अब इसको प्लेट में निकाल लें। ये देखिए कितनी अच्छी रबड़ी बनके तैयार हो चुकी है। देखिए फ्रेंड्स, इसको प्लेट में निकाल लेंगे और इसको दो मिनट के लिए ठंडा होने दें। अब ये चूल्हे का काम ख़त्म हो चुका है। अब चलिए इसको पंखे की हवा में बनाते हैं अच्छे से बैठ के। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको चला चला के इस तरीके से पंखे की हवा में एक मिनट के लिए ठंडा कर लेंगे। फ्रेंड्स, देसी घी मैंने इस प्लेट में लगा लिया है। ये बड़ी प्लेट ली है मिठाई को बनाने के लिए। और ये मैंने बादाम को टुकड़ों में काट लिया है और ये मैंने बड़े तिल लिए हैं इसको गार्निश करने के लिए। चलिए अब रबड़ी को प्लेट में डालते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, प्लेट में इस तरीके से हाथ से फैला लेना है मिठाई को और इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख दें, जिससे कि हमारी मिठाइयाँ अच्छे से कट जाएं। फ्रेंड्स, पाँच मिनट के बाद मैंने मिठाई को फ्रिज से निकाल लिया है। अब इसको हम चाकू की हेल्प से इस तरीके से काटेंगे। ये देखिए मिठाई कितनी अच्छी कट रही है और बिल्कुल दानेदार मिठाई बनी है। देखिए फ्रेंड्स, एक किलो दूध में इतनी सारी हमने घर पे मिठाई बना ली। आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें। रक्षाबंधन स्पेशल में भी आप इसको ट्राई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आपको मिले। फ्रेंड्स, सारी मिठाइयों को मैंने काट लिया है और ये देखिए कितने अच्छी तरीके से, देखिए कितने अच्छे तरीके से निकल गई है।
इस तरीके से चाकू की हेल्प से आप मिठाइयों को निकाल लेंगे। फ्रेंड, सारी मिठाइयों को मैंने ट्रे में निकाल लिया है। ये देखिए कितनी दानेदार मिठाई बनी है, आप देख सकते हैं। और इसके ऊपर से ये मैं बादाम लगा दूंगी सभी मिठाइयों के ऊपर। तो मैंने मिठाई के ऊपर लगा लिया है। अब मैं इसमें ये बड़े वाले तिल भी इस तरीके से मिठाई के ऊपर लगा दूंगी, जिससे कि हमारी मिठाई देखने में और खाने में अच्छी लगे। आप देख सकते हैं मिठाई हमारी कितनी अच्छी लग रही है। फ्रेंड्स, घर में मिठाई को बनाने का मज़ा ही अलग है, मार्केट से भी अच्छा टेस्ट मिलता है मिठाई का। मिठाइयाँ हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी हैं। मैंने इसमें तिल को भी लगा दिया है। आप देख सकते हैं कितने अच्छी तरीके से मिठाई तैयार हो गई है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। मिठाई को सर्व करने से पहले इसको इसको फ्रिज में रख देना है, जिससे कि मिठाई हमारी अच्छे से और ये फ्रीज़र में सेट हो जाए।